नमस्कार दोस्तों, आइए बात करेंगे अब bank nifty की। जैसे हम निफ्टी को पूरा एक गहन अध्ययन किया और वही बातों बातों में बहुत लंबी वीडियो बन गई, पर चलिए उस वीडियो में काफ़ी नॉलेज है, काफ़ी कुछ सीखने के लिए है। bank nifty का चार्ट बड़ा इंटरेस्टिंग है, कैंडल स्टिक बड़ी इंटरेस्टिंग है। ये भैया तीनों जो कैंडल है लास्ट थ्री डेज़ की, आप यहाँ पे अगर देखेंगे ओपनिंग और क्लोजिंग एक ही है, ठीक है। ये कैंडल को देखिए आप, यहाँ पे नज़र डालिए, अब इस कैंडल पे, इसको हटाता हूँ मैं, सॉरी, हम्म, अब बात करेंगे हम इस पर्टिकुलर कैंडल की, ठीक है। और ओपनिंग पे ध्यान देना है आपको और क्लोजिंग पे ध्यान देना है। देखिए हुआ क्या है bank nifty में, उसको ध्यान से देखिए। ये देखिए ओपनिंग क्या है four two six nine four, closing क्या है four two seven double zero, एक नवंबर को जो है। तो ये छः पॉइंट की कैंडल है, बॉडी ऊपर नीचे जो मर्जी करता रहे, छः पॉइंट अप क्लोज हुआ है, ठीक है। ऐसा ही अब आप इस, इस कैंडल को देखिए जो सेकेंड नवंबर की कैंडल है, एक्सपायरी वाला, इसकी ओपनिंग है four three zero one eight, closing है four three one one seven point two zero, point seven zero की। ये एक पॉइंट डाउन की कैंडल है। बॉडी, बॉडी की बात कर रहा हूँ, ऊपर नीचे जो मर्जी धमा चौकड़ी करता रहे। अब ये फ्राइडे की कैंडल है, यहाँ देखिए जरा ओपनिंग कितनी है four three three one eight, closing कितनी है four three three one eight, ditto उसी प्राइस पे क्लोज हो गया आपका जहाँ तक। तो ये तो प्रॉपर डोजी है, प्रॉपर डोजी है। तो ये जो तीन दिन में क्या हुआ है, opening is equal to closing, चाहे ऊपर जा रहा हो चाहे नीचे जा रहा हो, ऊपर गया है तो घूम फिर के नीचे आ गया है, नीचे गया है तो घूम फिर के ऊपर आ गया है, कुछ नहीं, मतलब sideways, proper sideways, but price up है, प्रॉपर साइडवेज मार्केट है। डाउ जोन्स की वजह से ओपनिंग आपको अप मिली है और पूरे दिन कुछ नहीं हुआ है, कुछ भी नहीं हुआ है, ठीक है। प्राइस जहां खुले हैं वहां पे रह गए, प्राइस जहां खुले हैं वहां पे रह गए, और प्राइस अप है। ये पॉजिटिव साइन नहीं होता है।
देखिए मुझे जितना पता है मैं आपके साथ शेयर कर रहा हूँ, गलत होने के मेरे पूरे चांसेस हैं, क्योंकि मार्केट खुद गलत खुद सही होता है, ठीक है। मार्केट जिस फॉर्मेशन पे, जिस पैटर्न पे गिरता है, उसी पैटर्न पे अगले महीने से ऊपर जाने लग जाता है। तो खुद ऐसा मार्केट करता है, तो हम कौन होते हैं भैया जज करने वाले, ठीक है। चीज़ें जो हैं जिनकी प्रोबेबिलिटी हाई रही है पास्ट में, उनको पकड़ने की कोशिश की जाती है ट्रेडर्स के द्वारा, बस। और इस प्रोबेबिलिटी में विद स्मॉल रिस्क के साथ अगर आप एंट्री ले लेते हैं, चाहे आप पाँच बार ही सही हो रहे हो, पाँच बार गलत हो रहे हो, पर आपकी एंट्री रिस्क अगर ठीक ठाक है तो आप सस्टेन कर जाएंगे मार्केट में। बस मुद्दा ये है, मार्केट खुद सही खुद खुद गलत होता है। जिन फॉर्मेशन के ऊपर वो पहले कभी गिरा होता है, उन फॉर्मेशन के ऊपर वो बढ़ भी जाता है। ये अगर आप पैटर्न देखेंगे पीछे निकाल के राउंडिंग टॉप वाला, तो ये पैटर्न कंप्लीट करता है इधर तक मिनिमम। पीछे कभी भी चार्ट खोल के देख लीजिए, इसने यहीं से इसको ब्रेकआउट दे दिया है कि नहीं, ठीक है। और ये जैसे कंप्लीट फाइव वेव आपको फॉर्मेशन दिखी, इसी प्रकार से क्या ये कंप्लीट फाइव वेव फॉर्मेशन दिखेगी? वाह, वही मुद्दा है, वही चीज़ें हैं, ठीक है। दिखेगी तो कैसे दिखेगी, क्या करना है, उसी को जज करना है। चलिए ज़्यादा पीछे की तो कहानी नहीं करनी, हम हमारा मोटा मोटा देखते हैं। अगर दोस्तों मैं इसका वीकली चार्ट लगा, और मैं जो भी बोल रहा हूँ भैया अपनी पर्सनल नॉलेज आपके साथ शेयर कर रहा हूँ, तो मैं कोई सेबी रजिस्टर्ड एनालिस्ट नहीं हूँ, कुछ नहीं आता है मुझे, और फिर भी मैं थोड़ा मोटा बनाने की कोशिश करता हूँ। आप मुझे देखते हैं, उसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद। प्रॉफिट लॉस आपका अपना खुद का। ये जो जोन मैंने अभी मार्क किया है, इस जोन को समझिएगा, इसकी कहानी समझिएगा। थोड़ा और डार्क कर लेते हैं, ठीक है। Now what are these number? These number are forty three three fifty से चालू होता है ये, मोटा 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 फिगर यही है, और ऊपर है फोर्टी फोर वन हंड्रेड। ये पूरा मैंने टीएफ जो लिया है वीकली लिया है, ठीक है। ये मार्केट आया इधर गिरा, हमें लो देखने को मिला thirty eight thousand four hundred के अराउंड।
ये जो पूरा हाई से लगभग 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 आपका 6000 पॉइंट के आसपास का फॉल था। फिर एक और हाई हमको देखने को मिला और एक दो महीने का बेहतरीन कंसोलिडेशन पीरियड इस जोन के अंदर, फिर एक ब्रेकआउट, ठीक है, ब्रेकआउट और एक नया हाई, फिर नीचे। अब ये जोन ने क्या काम किया, सपोर्ट का काम किया, फिर एक डबल टॉप टाइप का पैटर्न, फिर एक नीचे, और अब ये जोन जो है ब्रेक हो गया है अक्टूबर मंथ में। ठीक है दोस्तों, अब क्या हो गया है, अब जो प्राइस जहां ट्रेड कर रहा है, अब प्राइस जहां ट्रेड कर रहा है वो इस कैटेगरी में ट्रेड कर रहा है, इस कैटेगरी में ट्रेड कर रहा है, ठीक है, प्राइस जहां पे ट्रेड कर रहा है। तो जब तक ये इसके अंदर जाके क्लोज नहीं कर देता तब तक बियर्स की ग्रिप में है bank nifty, बियर्स की ग्रिप में है bank nifty अभी भी। निफ्टी का तो जो मैंने एनालिसिस किया उसमें क्लियर कट बोला आपको, उन्नीस दो सौ के ऊपर अगर निफ्टी क्लोज कर देता है तो बियर्स की ग्रिप में नहीं है bank nifty, और बट बुल्स भी एंट्री नहीं ले सकते। बुल्स की एंट्री का पॉइंट 19,525। bank nifty जहां पर है अभी भी, जब तक वो 43,350 इस लेवल के ऊपर क्लोज ना करना चालू करे तब तक बियर्स जो हैं मार्केट को पकड़ के रखे हुए हैं bank nifty में। ये क्लियर कट यहाँ पे नज़र आ रहा है। अब अब अगर 43,350 इसके ऊपर क्लोज कर देता है, मान लीजिए मंडे को इसके ऊपर कैप अप खुलेगा, क्लोज कर देता है, तो भैया बियर्स की भी ग्रिप में नहीं है मार्केट, फिर bank nifty भी उसकी ग्रिप में नहीं है, पर बुल्स की भी ग्रिप में नहीं है। बुल्स की ग्रिप में कब आएगा? जब इसके ऊपर जाके क्लोज करेगा। ये देखिए यहाँ पे ये किसी का मार्केट नहीं है, यहाँ पे किसी का सगा नहीं है मार्केट। ये देखिए आप, ये ये जो डेढ़ हफ्ते हैं किसी का सगा नहीं है मार्केट। बुल्स का मार्केट कब बना है? जब ये इसके ऊपर चला गया।
है ना। और जब दोबारा इस जोन में आया तो एज ए सप्लाई जोन इसने एक्ट किया है। क्यों? क्योंकि प्राइस ऊपर से नीचे आया। तो क्या ये ऐसे, सॉरी डिमांड जोन, डिमांड मतलब कि मशीनें लगी हुई हैं, बाइंग हो गई है, तो ये नीचे से ऊपर जा रहा है, तो क्या अब ये सप्लाई जोन की तरह एक्ट करेगा? नियम, कायदा, प्रोटोकॉल यही कहता है, प्रोबेबिलिटी यही कहती है, ठीक है। पर ये मार्केट में हो, ये हमें मार्केट ही बताता है होगा कि नहीं होगा। हम प्रोबेबिलिटी में सही जा रहे हैं, नहीं जा रहे हैं, ये चीज़ कैसे कंफर्म होगी? लेवल्स पे। तो till the time bank Nifty is below this level on closing basis, ठीक है, ये बियर्स की पकड़ में है। ये तो पहली चीज़ आप समझ लीजिए, ठीक है, क्योंकि प्राइस जो है नीचे से ऊपर जा रहा है, है ना। तो डाउन ट्रेंड क्या है? अभी भी डाउनवर्ड है, ठीक है। आई होप ये चीज़ आपको समझ में आ गई होगी। यहाँ चलते हैं अब हम डेली टाइम फ्रेम पे, ये देखिए, ठीक है, देन एक breakout, then sideways flag pattern, then एक ब्रेकआउट, देन एक bearish flag pattern, then breakdown, then एक bearish flag pattern, then again breakdown, but now this zone acted as support और डिमांड, ठीक है। जैसे यहाँ पर भी इसने धक्का दिया इसको, यहाँ पर भी इसने धक्का दिया इसको, बट ये लास्ट वीक अक्टूबर की एक्सपायरी में टूट गया। तो अब जब तक प्राइस इसके अंदर एंटर कर जाता है तो ना तो जो मार्केट है वो बुल्स का है, ना वो मार्केट बियर्स का है। बियर्स को हालांकि नज़रें गड़ा के रखना चाहिए रिवर्सल के लिए, क्योंकि ट्रेंड डाउनवर्ड है। ट्रेंड चेंज कब होगा? जब इसके ऊपर जाके क्लोज करने लग जाएगा, ठीक है। उसके बाद आपने देखना है कि बाय ऑन डिप्स है कि नहीं, ठीक है दोस्तों। अब यहाँ पे हम जांच पड़ताल कर लेते हैं नेक्स्ट वीक में मार्केट कैसा रहने वाला है। अब दिखा रहा है आपको डेढ़ सौ प्लस तो बैंक निफ्टी दिखा रहा है, तो खुलेगा ये भी तीन सौ प्लस चार सौ पॉइंट गैप अप के साथ। तो एक नंबर है जो ये वाला नंबर है।
ये नंबर है आपका 43,800, जो कि एक मिड लेवल कह लीजिए आप, इस पूरे जोन को बाई डिवाइड करता है 43,800, ठीक है। इसका 15 मिनट क्लोजिंग बेसिस, 15 मिनट मतलब इसके ऊपर टिक जाए, 15-15 मिनट की कैंडल क्लोज करने लग जाए, आप एसएल रखिएगा और bank nifty को शॉर्ट ज़रूर करिएगा। जी हाँ, मैं शॉर्ट बोल रहा हूँ, मैं सेल बोल रहा हूँ। आपको दिख जाए 43,650 दिख जाए, 43,700 दिख जाए, इसके आसपास से सेल ज़रूर करना है, ज़रूर से ज़रूर शॉर्ट करना है, ठीक है। और ये चीज़ एक ड्रॉ करके रखिए, ये जिस दिन टूटी समझ लीजिएगा नीचे की वेव चालू हो गई है। एक वेव निफ्टी में भी पेंडिंग दिख रही है, bank nifty में भी पेंडिंग दिख रही है चार्ट पैटर्न पे नीचे की, ठीक है। निफ्टी में भी पेंडिंग दिख रही है, bank nifty में पेंडिंग दिख रही है, पर वो बनेगी कि नहीं बनेगी उसको ट्रेड करने के लिए लेवल्स हैं भाई, लेवल्स ज़रूर फॉलो करिएगा। अब जैसे मैं इसको छोटे टाइम फ्रेम पे लगाता हूँ, ये देखिए कुछ नहीं हुआ है पूरे दिन मार्केट में, कुछ भी नहीं हुआ है पिछले 3 दिन में। ये फर्स्ट, ये सेकंड, ये थर्ड, ऊपर खुल खुल के टिक गया है, ऊपर खुल खुल के टिक गया है। तो ये यहाँ पे इसको ड्रॉ करके रखिए आप, है ना। अब ये देखिए, जैसे इधर मैं आपको दिखाता हूँ, ये प्रॉपर एक 1 2 3 4 5 वेव्स का पैटर्न है। तो ये ऐसे जिगजैग करके जब ब्रेक हुआ दिखा, ठीक है, ये जिगजैग जिगजैग करके जब ब्रेक हुआ तो मोमेंटम के साथ इम्पल्स बनी, है ना। इसमें मोमेंटम कहाँ है? मोमेंटम आपको इसमें दिखेगा, इसमें दिखेगा, इसमें दिखेगा। ऐसे ही इसमें मोमेंटम कहाँ है? इसमें है, ठीक है। फिर ये जब साइडवेज साइडवेज साइडवेज, फिर मोमेंटम कहाँ है? इसमें है। तो नीचे की तरफ जो मैं एंटिसिपेट कर रहा हूँ।
उसमें उसमें मोमेंटम आपको तभी दिखेगा जब कहीं से भी मुड़े, ये यहाँ से मुड़े, जब वो इस ट्रेंड लाइन को ब्रेक कर देगा, ठीक है, इस ट्रेंड लाइन को ब्रेक कर देगा। स्पीड के साथ आपको नीचे बयालीस हज़ार के लो टूटते हुए दिखने चाहिए, ठीक है। ये तो बन रहा है मार्केट bank nifty के अंदर व्यू। इस व्यू को ट्रेड करने के लिए जो मैं देख रहा हूँ मैं आपके साथ वो डिस्कस कर रहा हूँ, ठीक है। तो 43,800 के आसपास से एक ट्राई बनता है विद वेरी स्मॉल एसएल, कहीं पे भी आपको, और ये लेवल टॉप जाता है भैया, डोंट शॉर्ट, उस दिन आपको शॉर्ट नहीं करना, ठीक है। इसके नीचे रहता है, शॉर्ट करिए उस दिन के लिए, पर्टिकुलर डे के लिए। और क्लोजिंग ग्रीन कैंडल के साथ 43,350 के ऊपर आती है तो मार्केट ना बियर्स का है ना मार्केट बुल्स का है। ये चीज़ नोट डाउन कर लीजिए, कॉपी पेन लेके, पोजीशन को रखना नहीं है किसी भी टाइप में। ये सेम लेवल ऐसा ही आइडेंटिकल 19,200 निफ्टी का है। ये जो फॉर्मेशन यहाँ पे बन रही है इसको देखते चलिए, नज़र गड़ा के रखिए। एक ये लेवल है शॉर्ट करने का, ठीक है, और बढ़िया तरीके से रिवर्सल यहाँ पे लेता है तो कैंडल अगर आपको रेड बनती हुई दिखती है पर्टिकुलर डे के अंदर, हाँ जब भी शॉर्ट करना है पोजिशनल शॉर्ट करना है भाई, ये चीज़ याद रखिएगा, क्योंकि मैं कोई आपसे इंट्राडे की बात नहीं करता कि इंट्राडे में 100 पॉइंट, 150 पॉइंट, 200 पॉइंट, ऐसा कुछ जब भी होता है तो मैं टेलीग्राम पे पोस्ट कर देता हूँ, और मैं अपने एनालिसिस में कभी भी इन चीज़ों का डिस्कशन नहीं करता। वो लाइव मार्केट में मुझे जो दिखता है, मुझे जो समझ में आता है, मैं वहाँ पे लिख देता हूँ। तो ये है दोस्तों फ़िलहाल bank nifty. मैं समराइज़ कर देता हूँ अच्छे से। मैंने चार्ट आपको बोल क्या रहा है, चार्ट काफ़ी कुछ बोलता है, उसको समझिए। प्राइस जब नीचे से आ रहा है तो ये जोन रेजिस्टेंस की तरह एक्ट करता है, प्राइस जब ऊपर से आता है तो ये जोन सपोर्ट की तरह एक्ट करता है, ठीक है, डिमांड क्रिएट करता है। प्राइस जब नीचे से ऊपर जा रहा है तो ये जोन रेजिस्टेंस की तरह एक्ट करेगा। तो मार्केट में जो बुल वेव जिसकी चर्चा अभी हो रही है वो तभी आएगी जब इस जोन के ऊपर जाके क्लोज करना चालू करे, तो वो तेज़ी कैप्चर करिए जो थोड़ी स्टैंप लगा के होगी। हाँ भैया, ठीक है, ये तेज़ी अभी मैं कैप्चर नहीं कर रहा हूँ।
ठीक है, एरिया मार्क किए हुए हैं जहाँ से सौ सवा सौ पॉइंट का एसएल डाल के रिवर्सल को हम ट्रेड कर सकते हैं। मेरी नज़र उसी पे है। एक वेव मुझे पेंडिंग लग रही है जिसको मैं नेक्स्ट वीक में 43,800 के लेवल को इस्तेमाल करते हुए ट्रेड करना चाहूँगा। ठीक है, यही इन्फॉर्मेशन मैंने आपके साथ शेयर की है। ठीक है, नियम कायदे के हिसाब से bank nifty को अच्छा खासा ब्रेकडाउन देना चाहिए, अच्छा खासा। ठीक है, वो देखते हैं अभी। चलिए, thank you very much. Video अच्छी लगी तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए।